superstar rajesh khanna ने लगातार पंद्रह हिट फिल्मों का जो रिकॉर्ड बनाया है उसे आज तक कोई भी तोड़ नहीं पाया। एक जमाना था जब लड़कियां rajesh khanna पर मरती थीं और प्रोड्यूसर उन्हें अपनी फिल्म में लेने के लिए लाइन लगाते थे। हर किसी की जिंदगी में उतार चढ़ाव दोनों आते हैं और ये दौर rajesh khanna की जिंदगी में भी आया। उनकी सात फिल्में लगातार फ्लॉप हो गईं। वो वक्त rajesh khanna की जिंदगी का सबसे कठिन दौर था। 1976 में जब rajesh khanna की फिल्म महाचोर बुरी तरह फ्लॉप हो गई, ये rajesh khanna के करियर का सबसे खराब समय था। पर्दे पर उनकी फिल्म फ्लॉप होना शुरू हो चुकी थी, साथ ही घर में डिम्पल के साथ उनके संबंध अच्छे नहीं चल रहे थे। महाचोर के बाद उनकी अगली फिल्म रिलीज हुई बंडलबाज, जिसके खराब प्रदर्शन करने के चलते औंधे मुंह गिर पड़ी। rajesh khanna, जिन्हें हिट फिल्मों की आदत लगी थी, उनसे ये फ्लॉप फिल्मों का गम बर्दाश्त नहीं हो रहा था। दूसरी तरफ उनकी फिल्मों को टक्कर देने के लिए अमिताभ बच्चन बॉलीवुड में उतर चुके थे।
बैठने को न कहा जाए, शराफत से खड़े रहो। ये पुलिस स्टेशन है, तुम्हारे बाप का घर नहीं।
पर्दे पर लंबी चौड़ी कद काठी वाला एक एक्टर, जिसके चेहरे पर मुस्कान कम और गुस्सा ज्यादा था, वो जब दर्शकों के सामने आया तो इस नए अवतार को फैंस ने बहुत पसंद किया। अमिताभ बच्चन के एंग्री यंग मैन वाले लुक को जो दर्शकों को हटके लगा, जिसे दर्शकों ने सराहा। उनकी फिल्में हिट होने लगी थीं। 1975 में आई शोले ने सफलता के नए कीर्तिमान गढ़ दिए थे। एक तरफ अमिताभ हिट होते जा रहे थे, दूसरी तरफ rajesh khanna की फिल्में फ्लॉप होने लगी थी। हालांकि राजेश को अभी भी अपनी रोमांटिक छवि पर भरोसा था। दो फिल्मों के फ्लॉप होने के बाद rajesh khanna को फिल्म महबूबा से बहुत उम्मीदें थी, क्योंकि शक्ति सामंत के साथ उनकी पिछली तीन फिल्में हिट थी। ऐसे में उन्हें यकीन था कि ये फिल्म चलेगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। शुरू में फिल्म को थोड़े दर्शक मिले भी, लेकिन धीरे धीरे वो भी दूर हो गए। इसके बाद rajesh khanna की अगली पांच फिल्में भी जबरदस्त फ्लॉप हुई और उन्हें गहरा सदमा लग गया। फ्लॉप का गम भुलाने के लिए राजेश नशे में डूबने लगे। बताया जाता है कि एक रात rajesh khanna गम में डूबे देर रात तक शराब पी रहे थे। हर दिन की तरह काका को छोड़कर उनकी पत्नी डिम्पल और स्टाफ सोने चले गए। उस रात बारिश हो रही थी और सभी गहरी नींद में थे, तभी अचानक rajesh khanna के जोर जोर से चीखने की आवाज आई। राजेश की चीख सुनकर जब डिम्पल और घर का स्टाफ टेरेस पर पहुंचा तो देखा काका जोर जोर से रो रहे थे। उस मंजर को देखकर डिम्पल भी काफी डर गई थी। यासिर उस्मानी के मुताबिक rajesh khanna अपने बिखरते करियर से इस कदर टूट गए थे कि वो खुदकुशी करने के बारे में सोचने लगे थे। उन्होंने एक इंटरव्यू में बताया था कि डिप्रेशन की हालत में वो मरने के बारे में सोचने लगे थे। यहाँ तक कि उन्होंने समुंदर में डूब जाने का फैसला किया था, लेकिन अंत समय में उन्होंने अपना फैसला बदल लिया। rajesh khanna ने सफलता असफलता दोनों को देखा और जीवन के हर पल को जिया। अपने गम में टूटते हुए भी वो खड़े रहे मजबूती के साथ और साबित कर दिया कि आनंद मरते नहीं।